नमस्कार दोस्तों, मैं uday lad फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन में। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई एवं मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। तो दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है दोस्तों देसी मुर्गी पालन का, और दुनिया की सबसे बेहतरीन ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी। दुनिया का सबसे कम जमा पूंजी में होने वाला व्यवसाय, दुनिया की सबसे कम लागत, सबसे अच्छी मार्केट जो देता है वह व्यवसाय है दोस्तों देसी मुर्गी का। लेकिन इस देसी मुर्गी के व्यवसाय की जब हम बात करते हैं तो दोस्तों इसके बड़े-बड़े फार्म अभी तक डेवलप नहीं हुए हैं। आज तक जो आपने बॉयलर फार्म देखे हैं जिनमें कि लेयर फार्मिंग की जाती है, इसके बड़े-बड़े फार्म देखे होंगे या देख रहे होंगे। लेकिन देसी मुर्गी में ऐसा बड़ा फार्म कि जहां पर 5 से लेके दस हजार तक मुर्गियां हो, ऐसा फार्म अभी तक नहीं बना है। या बने होंगे दोस्तों तो पूरे भारतवर्ष में इक्का दुक्का जगह पर ही होंगे। लेकिन दोस्तों क्या आपको पता है कि देसी मुर्गी पालन का यह व्यवसाय बॉयलर मुर्गी पालन की तुलना में आपको यहां पर 4 गुना मुनाफा ज्यादा प्राप्त करके दे सकता है। तो दोस्तों देसी मुर्गी पालन का कंपैरिजन आज हम करेंगे बॉयलर मुर्गी पालन से, यानी कि आज हम उन सवालों का जवाब लेंगे कि जिन सवालों के आपके मन में वहां पर टोटली जो आपके सवाल बन चुके हैं मन में, उन सभी का सॉल्यूशन लेंगे। लेकिन यह सॉल्यूशन लेने के लिए हम बात आज क्या करने वाले कि देसी मुर्गी और बॉयलर मुर्गी का टोटली कंपैरिजन करेंगे तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा और आपकी जानकारी जो है वो बटी बटाई आपके पास मिल जाएंगी। इसलिए आपको क्या करना है कि हम, हम क्या करेंगे, इसके पार्ट्स करेंगे जिसके अंतर्गत आज हम देखेंगे दोस्तों यहाँ पर जो अंडों का टोटली प्रोडक्शन है उसके बारे में, यानी कि लेयर फार्म। देसी मुर्गी अंडा कम देती है, बॉयलर मुर्गी अंडा ज्यादा देती है, लेकिन आखिर में देखेंगे कौन सी मुर्गी कितना मुनाफा देती है। सभी बातें विस्तृत विश्लेषण के साथ आपके सामने रखी जाएगी। उसके बाद आपको चयन करना है कि आपके लिए कौन सा व्यवसाय अच्छा है, मुनाफे का सौदा है। आखिर में दोस्तों आप तो होशियार है और होशियार आदमी को इशारा ही काफी है, और इशारा यह वीडियो पूरा आखिर तक देखने के बाद आपको मिलेगा। तो चलो दोस्तों बिना कुछ देरी किए हुए देसी मुर्गी पालन वर्सेस बॉयलर मुर्गी पालन पार्ट 1 में आज बात करेंगे लेयर फार्मिंग में होने वाले मुनाफे की। तो दोस्तों यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखिए। वीडियो अगर पसंद आपको आए तो ही इस वीडियो को जरूर एक लाइक करिए। लाइक करने के बाद अगर यह वीडियो आपको लगता है कि शेयर करने के लिए अच्छा है तो इसे शेयर कीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat आदि पर इस वीडियो की लिंक शेयर कर सकते हैं।
और साथ में ही दोस्तों यहाँ पर और एक बात है कि आपसे सब्सक्राइब हर बार रह जाता है, तो आप क्या करिए, अभी के अभी फटाफट से वीडियो की दाईं तरफ निचली साइड को आ जाइए, वहां पर आपको एक सब्सक्राइब का लाल निशान दिखेगा, उसको टच करने के बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में आ जाएंगी एक घंटी, उस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को अगर आप ऑन करते हैं तो आने वाला हर वीडियो आपको तुरंत मिलता रहेगा कि जो आपके हर सवाल का आपको जवाब देता रहेगा। और साथ ही में दोस्तों आपके मन में जो समस्या है, दिक्कत है, शिकायत है एवं आपत्ति है, इन सभी सवालों के जवाब जानने के लिए आप कमेंट सेक्शन में बेझिझक वहां पर सवाल भेजते रहिए। आपकी हर समस्या का सॉल्यूशन किया जाएगा और आपके हर सवाल का जवाब दिया जाएगा, लेकिन अगले वीडियो के साथ। यह वीडियो देखने के लिए, आपके सवालों के जवाब जानने के लिए कृपया आप सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल यानी घंटी को ऑल कर दीजिए, ताकि आपको अगला वीडियो जो कि आपके सवाल का जवाब होगा वह मिल जाएगा। तो दोस्तों हमें यह सवाल पूछा गया था कि बॉयलर मुर्गी पालन का व्यवसाय यहाँ पर देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय के साथ कंपैरिजन करें तो लेयर फार्मिंग यहाँ पर मीट फार्मिंग में कैसा रहेगा। तो दोस्तों इसका विस्तृत यहाँ पर जवाब लेके आपके सामने हाजिर हूं। सिर्फ एक बात यहाँ पर मत सोचिए कि देसी मुर्गी पालन से बॉयलर मुर्गी यहाँ पर डबल अंडे देती है, लेकिन कभी-कभी जो बातें बताई जाती है, जो परसेप्शन दिखाया जाता है, वह सभी जब तक उसके आखिर तक आप नहीं पहुंचते तब तक आप सफल नहीं होंगे। तो चलो दोस्तों इन बिंदुओं का पूरा विचार करते हैं और विचार विमर्श के बाद आपको क्या लगता है कि आपके लिए क्या अच्छा है, बेहतरीन है, उसका चुनाव आप करने के लिए स्वतंत्र है। तो देखिए दोस्तों, देसी मुर्गी का अंडों का प्रोडक्शन क्या बॉयलर मुर्गी से कम है? 100% है। देसी मुर्गी का क्या मार्केट बॉयलर मुर्गी से जो है वो अनऑर्गेनाइज है? हाँ, 100% है। लेकिन देसी मुर्गी पालन में होने वाला मुनाफा क्या बॉयलर मुर्गी के फार्म से ज्यादा है? 100% है। लेकिन कैसे, अभी हम यहां पर आखिर तक देखेंगे। तो दोस्तों पहले बात करते हैं कि अंडों के प्रोडक्शन के बारे में। तो दोस्तों देसी मुर्गी का अंडों का प्रोडक्शन कम है, लेकिन कितना है यह पहले जान लेते हैं। तो दोस्तों देसी मुर्गी हर माह आपको लगभग 10 से लेके 12 के करीब करीब अंडों का प्रोडक्शन देती है और देती ही है। अगर इसकी बात करेंगे दोस्तों तो एक देसी मुर्गी पूरे साल भर में आपको लगभग कम से कम 120 तो ज्यादा से ज्यादा 150-60 तक भी अंडे दे सकती है, बशर्ते अगर आपका टोटली पालन पोषण सही हो, ठीक हो, मेडिसिन का उपचार अगर सही हो तो दोस्तों आपको इतना अंडों का प्रोडक्शन वहां पर मिल सकता है।
साथ ही में दोस्तों बॉयलर मुर्गी की अगर बात करेंगे तो बॉयलर मुर्गी की क्या अंडों का प्रोडक्शन ज्यादा है? हाँ ज्यादा है। कितना ज्यादा है? तो लगभग वहां पर डबल है। यानी एक बॉयलर मुर्गी साल भर के टोटली टाइम फ्रेम में आपको लगभग लगभग दो से चालीस से लेके 260 तक भी अंडों का प्रोडक्शन देती है। कभी कभार यह मुर्गी अच्छा खासा अगर हम उसकी व्यवस्था करें तो लगभग 300 तक भी अंडे दे सकती है। तो यह बात हुई अंडों की प्रोडक्शन के बारे में। चलो कि यह अंडों का प्रोडक्शन जान लिया कि देसी मुर्गी का अंडों का प्रोडक्शन यहाँ पर बॉयलर मुर्गी के अंडों के प्रोडक्शन से हाफ है, लेकिन हाफ होकर भी मुनाफा कैसे ज्यादा देती है, आखिर तक देखिए। तो बात यहाँ पर अंडों के प्रोडक्शन के बारे में हुई, जहां पर बॉयलर मुर्गी के लेयर फार्म ने बाजी तो मार ली, लेकिन बात आती है यहाँ पर उसके बाद की कि नंबर दो की बात आती है कि सबसे बेहतरीन बात है रेट और मार्केट। हाँ, एक बात यहाँ पर हमें सौ प्रतिशत माननी चाहिए कि जिस तरह से बॉयलर का सेटअप बना बनाया है कि आपको यहाँ पर अंडों का प्रोडक्शन करना है, आपके पास गाड़ियां आ जाएंगी, वह अंडों को लेकर जाएंगी और आपको कोई टेंशन नहीं है उसमें, आपके लिए मार्केट बनी बनाई है। लेकिन ऐसा देसी मुर्गी में है क्या? सौ प्रतिशत नहीं। देसी मुर्गी में मार्केट ऐसी है ही नहीं कि जहां पर गाड़ियां आएगी, अंडे लेकर जाएगी, वह पर सेल करेंगी और उसके बाद आपको पैसा मुहैया करेंगी। लेकिन दो बातें जाननी पड़ेंगी, क्या देसी मुर्गी को मार्केट नहीं है? सौ प्रतिशत देसी मुर्गी की हर चीज को, अंडा हो, चिकन हो, चूजे हो, मार्केट तो है, लेकिन गाड़ियां क्यों नहीं आती? दोस्तों आपको एक बात सोचनी होगी कि आपके गांव देहात में मुझे सही सही बताइए कि कितने बड़े बड़े फार्म है क्या पांच सौ वाला, हजार वाला, दो हजार वाला? सौ प्रतिशत नहीं। यानी इतना बड़ा फार्म है ही नहीं कि अंडों का वहां पर जो है प्रोडक्शन लेकर हम दूसरे गांव देहात में या तहसील में बेच सके। यही तो सबसे बड़ी ट्रेजेडी है। और आपने कभी देखा है कि देसी मुर्गी का अंडा है कि जो सेल आउट नहीं हुआ और उसको फेंकना पड़ा? कभी भी नहीं। यह पावर है दोस्तों देसी मुर्गी की कि जिसमें अनगिनत संभावनाएं हैं और अनगिनत ये मार्केट अपॉर्चुनिटी लेके यह देसी मुर्गी चल रही है दोस्तों, इसलिए मार्केट की कोई आपत्ति है ही नहीं। और साथ में दूसरी बात, क्या अंडों का रेट है क्या? तो दोस्तों भारतवर्ष में 10 से कम अंडों का रेट एक आध दो जगह छोड़ दे तो कहीं भी देसी मुर्गी के लिए नहीं है। अगर इन 10 रुपए के रेट की बात करेंगे तो आपको अभी यहां पर टोटली स्ट्रक्चर समझाता हूं। अगर टोटली स्ट्रक्चर समझ ले दोस्तों तो लगभग लगभग एक बात समझिए, अगर आपकी देसी मुर्गी साल भर में 120 के करीब करीब कम से कम अंडे देती है तो 10 के हिसाब से आपको 1200 का टोटली वहां पर जो है दोस्तों जमा पूंजी एकत्रित करके देती है। लेकिन यही बात अगर बॉयलर की करेंगे दोस्तों तो लगभग बॉयलर का रेट कम ज्यादा पकड़ कर चले तो चार के आसपास आपसे टोटली अंडे कलेक्ट किए जाते हैं। इसका मतलब है लगभग लगभग यहां पर भी आपको 1200 के करीब करीब टोटली यहां पर जो है जमा पूंजी प्राप्त होगी।
यानी कि यहाँ पर कम ज़्यादा पकड़े, कभी अंडे ज़्यादा है, कभी अंडे कम है, कभी रेट कम ज़्यादा है, तो आपको बारह सौ रुपये एकत्रित होंगे एक साल भर में। अभी आपका सवाल आएगा कि सर इसमें 1200 उसमें 1200, ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं, हम बॉयलर करने के लिए यहाँ पर जो है स्वतंत्र है। लेकिन दोस्तों आखिर तक तो वीडियो देखिए। अभी बात यहां पर यह नहीं है कि आपको 1200 देसी मुर्गी का अंडा दे रहा है और आपको 1200 रुपए एक बॉयलर मुर्गी साल भर में दे रही है। आखिर में बचता कितना है यह भी जानना पड़ेगा और इसके लिए वीडियो आखिर तक देखना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों, देसी मुर्गी की एक खासियत है और बॉयलर मुर्गी की एक शिकायत है, वह अभी आपको बताता हूं। पॉइंट नंबर थ्री में दोस्तों, तो फीड का खर्चा। दोस्तों आपको क्या पता है कि देसी मुर्गी का फीड का खर्चा एक मुर्गी के पीछे एक दिन में एक रुपए में एडजस्ट हो सकता है? हाँ हो सकता है, मैंने वीडियो दिया है और इंडियन मुर्गी पालन यह चैनल आपको डेफिनेटली आपका जो फीड का खर्चा है एक रुपए एक मुर्गी एक दिन का एडजस्ट करके भी दे सकती है। लेकिन बॉयलर में ऐसा नहीं होता है। बॉयलर मुर्गी का एक तो खाना बहुत ज़्यादा है और बॉयलर मुर्गी देसी मुर्गी की तरह फ्री रेंज में नहीं रहती है। फ्री रेंज में 80 प्रतिशत तक देसी मुर्गी का खाना बचता है, तो बॉयलर मुर्गी को सभी का सभी खाना बाहर से मंगाना पड़ता है और वो कुछ बहुत सस्ता भी नहीं मिलता है। और थोड़ा बहुत अगर फीड का खर्चा घट गया या बढ़ गया तो दोस्तों डायरेक्टली बॉयलर फार्म में लॉस भी हो सकता है, जो कि देसी मुर्गी पालन में कभी भी नहीं होगा। अभी असल में देखते हैं कि फिर देसी मुर्गी में होने वाला फीड का खर्चा साल भर में 350 से लेके 370 के करीब करीब होता है, तो वैसे में ही बॉयलर मुर्गी का फीड का खर्चा लगभग लगभग 700 से लेके 800 के करीब करीब होता है। इससे कम तो नहीं, ज्यादा ही होगा। और उसके साथ दोस्तों और एक बात है पॉइंट नंबर फोर में कि मेडिसिन का खर्चा दोस्तों, तो देसी मुर्गी के लिए आपको अगर मेडिसिन की विधा, विधि पता चल गई तो डॉक्टर की आवश्यकता नहीं है, लेकिन आपको जो फार्म है बॉयलर का वहां डॉक्टर अपॉइंट करना पड़ता है, नहीं तो मुर्गी मर जाती है या अंडों का प्रोडक्शन वहां पर कम हो जाता है। तो इसमें मेडिसिन का खर्चा है, टीकाकरण का खर्चा है। टीकाकरण जहां जो एक देसी मुर्गी है उसके लिए अगर 20 से लेकर 25 का साल भर में लगे तो एक बॉयलर मुर्गी के लिए लगभग 100 के करीब करीब भी लग सकता है, बशर्ते उस पर बीमारी अगर आए तो, नहीं आए तो यह खर्चा 70-80 तक तो लगता और लगता ही है दोस्तों। तो इसका मतलब क्या है, आपको एक सीधी सीधी बात बताता हूं कि आखिर में मुनाफा कितना हो सकता है दोस्तों। देसी मुर्गी की बात करें तो दोस्तों देसी मुर्गी का साल भर का एक मुर्गी का खर्चा ज़्यादा से ज़्यादा मेडिसिन, टीकाकरण, फीड का खर्चा पकड़ कर चले तो 400 तक हो सकता है।
और इसको भी आप घटाकर ज़ीरो कर सकते हैं, यानी 50 से लेके 100 रुपए में भी एडजस्ट कर सकते हैं। जिसकी उसकी खासियत है, स्पेशलिटी है, वह वहाँ पर जितना करे वो हमारे देसी मुर्गी में कम है फीड खर्चा घटाने के लिए। तो फीड का खर्चा पकड़ के भी चलते हैं कि चलो नया कोई मेरा मुर्गी पालक भाई हो तो उसे चार सौ रुपये तो यहाँ पर खर्चा करना ही पड़ेगा। लेकिन बॉयलर मुर्गी में आपका खर्चा लगभग लगभग 800 से लेके 900 तक भी जाते हुए दिखता है और कभी कभार रेट अगर फीड के बढ़ गए तो दोस्तों वहां पर हज़ार के करीब भी यहाँ पर आपका खर्चा हो सकता है। यानी कि जो बात बताई गई है कि आपको बॉयलर मुर्गी के लेयर फार्म में वहां पर लगभग एक अंडे के पीछे करीब करीब 50 से लेके 70 पैसे के करीब करीब वहां पर आपको मुनाफा बच सकता है या मिल सकता है। तो दोस्तों 50 पैसों की बात करें, 300 अंडों की बात करें तो 150 से लेके 200 के करीब आपका मुनाफा एक साल में एक बॉयलर मुर्गी के लेयर फार्म के पीछे आपको मिलता है। और यही बात देसी मुर्गी के पकड़ के चलिए तो दोस्तों एक देसी मुर्गी साल भर में आपको लगभग लगभग 800 के करीब करीब प्योर मुनाफा यानी शुद्ध लाभ देकर रहेगी। और उसके साथ और एक बात है दोस्तों कि देसी मुर्गी और बॉयलर मुर्गी में आपको एक समझना होगा, लेबर का खर्चा। देसी मुर्गी में लेबर नहीं लगते हैं और बॉयलर मुर्गी में लेबर अंडे उठाने के लिए, टीकाकरण देने के लिए, उनकी टोटल वहां पर स्वच्छता करने के लिए हमें अलग से वहां पर दो से लेके तीन मजदूर लगते हैं और इनका भी खर्चा यहां पर पकड़ के चलना पड़ेगा। और उसके साथ बढ़ने वाले और घटने वाले रेट और उसके साथ फीड का बढ़ने वाला खर्चा और कम होने वाला खर्चा, यह सबसे बड़ी शिकायत है एवं आपत्ति है बॉयलर मुर्गी पालन के फार्म में। और साथ ही में दोस्तों आज तक मार्केट में देसी मुर्गी का अंडों का प्रोडक्शन उतने लेवल पर नहीं था, इसलिए बॉयलर मुर्गी जो थी उसका अंडे के सिवा मार्केट में कोई भी अंडा नहीं था। लेकिन दोस्तों देसी मुर्गी का अंडा कितना गुणकारी है, कितना आयुर्वेदिक है और साथ में वह अंडा अगर आठ से लेकर दस रुपए में हमें मिलता होगा तो दोस्तों बॉयलर मुर्गी का अंडा कोई भी नहीं लेगा। लेकिन इसके लिए हमें काम करना पड़ेगा, हर गांव देहात में जाना पड़ेगा, हर यहाँ पर कलेक्शन सेंटर बनाने पड़ेंगे। हमें 748 जो तहसील है भारतवर्ष में उन तक पहुंचना पड़ेगा। हर गांव देहात में पहुंचने के बाद यह जो टोटल क्रांति है वही सफल होगी। और जब देसी क्रांति अपने रूप में, अपने असली अवतार में आएगी दोस्तों, तब बॉयलर मुर्गी छोड़िए, हर मुर्गी पालन जो है देसी मुर्गी पालन के आगे झुकेगा दोस्तों, क्योंकि देसी मुर्गी पालन इस मिट्टी की ब्रीड है दोस्तों, देसी मुर्गी इस मिट्टी की मांग है और देसी मुर्गी पालन ये समय की भी मांग है। और हमारे जो छोटे-छोटे बच्चे हैं, बड़े बुजुर्ग हैं, उनकी जो टोटली वहाँ पर बॉडी स्ट्रक्चर है उनके लिए देसी मुर्गी का अंडा, देसी मुर्गी का चिकन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इसलिए अगला डेकेड यानी अगली सदी पहचानी जाएंगी दोस्तों सिर्फ देसी क्रांति यानी देसी मुर्गी के नाम से। इसलिए आपको इशारा इतना ही है दोस्तों कि कौन सा मुर्गी पालन का फार्म करना है, इसलिए आप स्वतंत्र हैं निर्णय लेने के लिए।
लेकिन समय की मांग है और फ्यूचर और मार्केट यही बता रही है कि देसी मुर्गी पालन यहाँ से आगे 100-200 साल तक इस टोटल भारतवर्ष की जीडीपी को लीड करेंगी। आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए, लेकिन इतना बोलता हूँ कि यहाँ पर बॉयलर मुर्गी पालन के फार्म में कभी कभार लॉस भी हो सकता है, लेकिन देसी मुर्गी पालन के फार्म में ना कभी लॉस हुआ है ना कभी होगा, बशर्ते आपकी मेहनत अगर सही हो तो आप सही सलामत मुनाफा भी प्राप्त कर सकते हो। तो दोस्तों, आपको यह पूरा वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। वीडियो अगर पसंद आया होगा तो जाते हुए इस वीडियो को कृपया एक लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे किसान भाई और मुर्गी पालक भाई तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat का इस्तेमाल करके वीडियो की लिंक शेयर कर सकते हो। और आपसे सब्सक्राइब रहा होगा तो वीडियो की दाईं तरफ निचली साइड में आकर वहां पर दिखने वाले लाल निशान को आप टच कर सकते हैं। उसके बाद कलर चेंज होकर बगल में जो घंटी आती है उस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन करते हैं तो आने वाला आपको अगला हर वीडियो मिलता रहेगा। तो दोस्तों, आपको सभी को यहाँ पर आपके व्यवसाय के लिए बेस्ट ऑफ लक और शुभकामनाएं। व्यवसाय कीजिए लेकिन सोच विचार करके और विचार विमर्श करके, जिसके कारण आपको बार-बार सोचने की आवश्यकता ना गिरे। तो दोस्तों, ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त uday lad आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन में आपको सदैव मिलता रहूंगा। नया वीडियो, नई कंसेप्ट और एक नई इंफॉर्मेटिव जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर होने तक मेरे हर किसान भाई एवं मुर्गी पालक भाई का तहे दिल से बहुत बहुत आभार।